हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर में हमने एक नया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड स्टार्ट करना है जिसका टाइटल है I S thirty eight intangible asset. देखिए, इंटेंजिबल एसेट की डेफिनेशन और बहुत सारी चीज़ें तो हम I S thirty eight के स्टैंडर्ड में डिटेल में डिस्कस करेंगे, डिटेल में कवर करेंगे, लेकिन आज के इस लेक्चर में हम इंटेंजिबल एसेट का एक ब्रीफ ओवरव्यू डिस्कस करते हैं कि I S thirty eight का ओवरऑल एजेंडा क्या है। इंटेंजिबल एसेट अगर हम एक लेमैन टर्म में डिस्कस करें कि इंटेंजिबल एसेट क्या होता है, तो सर इंटेंजिबल एसेट का मतलब है कि एक ऐसा एसेट जिसकी कोई फिजिकल सब्सटेंस ना हो, एक ऐसा एसेट जिसकी कोई फिजिकल सब्सटेंस ना हो। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप कोई सॉफ्टवेयर एक्वायर करते हो, आप कोई कॉपीराइट एग्रीमेंट करते हो, आप कोई पेटेंट, आप कोई लाइसेंस, आप कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट, आप कोई फॉर्मूला, कोई भी ऐसा एसेट जो कि आपको फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट जनरेट करके दे, लेकिन उसकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस ना हो, सर इस एसेट को हम इंटेंजिबल एसेट कह रहे होंगे। अब यहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि अगर हम एडवर्टाइजमेंट पे, मार्केटिंग पे, प्रमोशन पे खर्चा करते हैं तो ये एक ऐसा खर्चा है जिसकी कोई फिजिकल सब्सटेंस नहीं है, तो क्या ये इंटेंजिबल एसेट है या नहीं है। इसी तरीके से अगर आपके पास कोई क्वालिफाइड स्टाफ है या आप अपने किसी एम्प्लॉय की ट्रेनिंग वगैरह कंडक्ट करवाते हो, तो ये भी एक ऐसा बेनिफिट है जो कि फ्यूचर में आप रियलाइज़ करोगे एम्प्लॉय की स्किल्स के थ्रू, एम्प्लॉय की एक्सपीरियंस के थ्रू, तो क्या ये इंटेंजिबल एसेट के तौर पे क्वालिफाई करेगा, रिकॉग्नाइज होगा या नहीं होगा। तो बहुत सारी बातें हैं जो कि हम इस I S thirty eight intangible asset के स्टैंडर्ड में डिस्कस कर रहे होंगे। अच्छा, मेजोरिटी जो ट्रीटमेंट है ना एक इंटेंजिबल एसेट और एक टेंजिबल एसेट की, वो मोर और लेस सेम है। यानी कि जिस तरीके से आप आई सिक्सटीन में प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को इनिशियली कॉस्ट पर रिकॉर्ड करते थे, फिर डेप्रिशिएट करते थे और सबसिक्वेंट मेजरमेंट के लिए हमारे पास कॉस्ट मॉडल, रिवैल्यूएशन मॉडल हुआ करता था, मोर और लेस इसी तरह की बातें ही आप I S thirty eight intangible asset के अंदर भी कवर कर रहे होंगे कि इंटेंजिबल एसेट की डेफिनेशन क्या है, इसका इनिशियल रिकॉग्निशन का क्राइटेरिया क्या है, इसको इनिशियली किस तरह से मेजर करना है, इसको अमोर्टाइज कैसे करना है, इसको सब्सिक्वेंटली किस तरह से मेजर करना है। ज़्यादातर बातें तो हमारी आई सिक्सटीन वाली मिलती जुलती बातें ही यहाँ पे डिस्कस हो रही होगी। लेकिन अगर एक इंटेंजिबल के हवाले से हम पर्टिकुलरली ये इशू डिस्कस करें ना कि इंटेंजिबल की एग्जिस्टेंस को आइडेंटिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल टास्क है। लाइक अगर आपके पास कोई प्लांट एंड मशीनरी है, कोई मोटर व्हीकल है, कोई फर्नीचर है, कोई भी ऐसा एसेट है जो कि टेंजिबल एग्जिस्टेंस रखता है, तो आपको वो टेंजिबल एसेट नजर आ रहा है, यानी कि वो एग्जिस्ट करता है, उसको आप रिकॉग्नाइज कर सकते हो। लेकिन इंटेंजिबल एसेट तो एक ऐसा एसेट है जो कि नजर ही नहीं आ रहा है, जिसकी कोई फिजिकल सब्सटेंस ही नहीं है। तो इस वजह से I S thirty eight में इंटेंजिबल एसेट की डेफिनेशन को बड़ा डिटेल में डिस्कस किया गया है। I S thirty eight में इंटेंजिबल एसेट के इनिशियल रिकॉग्निशन क्राइटेरिया को बड़ा डिटेल में डिस्कस किया गया है कि इंटेंजिबल एसेट होता क्या है और इसे किस सिचुएशंस में हम इनिशियली रिकॉग्नाइज कर रहे होंगे।
फिर इनिशियल मेजरमेंट में आप देखोगे कि इंटेंजिबल एसेट को डिफरेंट मोड्स ऑफ एक्विजिशन से एक्वायर करने के नतीजे में इसको इनिशियली मेजर करने का तरीकेकार भी डिफरेंट होगा। एट टाइम्स आपको इंटेंजिबल एसेट किसी से आउटराइट परचेस कर रहे होगे। फॉर एग्जांपल कि आपने कोई सॉफ्टवेयर, कोई लाइसेंस, कोई ट्रेडमार्क, कोई कॉपीराइट परचेस कर लिया, तो ये एक आउटराइट परचेज ऑफ इंटेंजिबल है। एट टाइम्स ऐसा भी हो रहा होगा कि आप एक इंटेंजिबल इंटरनली जनरेट कर रहे होंगे। फॉर एग्जाम्पल कि आप कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी हो और आप कोई मेडिसिन का फॉर्मूला खुद इंटरनली एक साइंटिस्ट और रिसर्चर की टीम बनाकर डेवलप करते हो, या फॉर एग्जांपल कि आप एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हो और आप अपने टीचर्स के लेक्चर्स लेक्चर्स खुद इंटरनली डेवलप करते हो, इंटरनली रिकॉर्ड करके डेवलप करते हो, तो हम इंटेंजिबल को एक्वायर भी कर रहे होंगे या फिर हम इंटेंजिबल को इंटरनली डेवलप भी कर रहे होंगे। तो यहाँ पे हम मेजर डिस्कशन करेंगे कि अगर एक इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल है तो उसको किस तरह से या किस सिचुएशंस में रिकॉग्नाइज किया जाएगा। इसी तरीके से हमें गवर्नमेंट ग्रांट के थ्रू कोई इंटेंजिबल मिल सकता है, हम एक बिजनेस कॉम्बिनेशन में कोई इंटेंजिबल एक्वायर कर रहे होंगे, या फिर इंटेंजिबल को एक बार्टर ट्रांजेक्शन, एक एक्सचेंज ट्रांजेक्शन में रिकॉग्नाइज कर रहे होंगे। तो डिफरेंट मोड्स ऑफ एक्विजिशन के नतीजे में इनिशियल मेजरमेंट के लिए कुछ ना कुछ बातें I S thirty eight हमें प्रोवाइड करता है। इनिशियल मेजरमेंट के बाद एक इंटेंजिबल को अमोर्टाइज किया जाएगा, ठीक वैसे ही जैसे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट को डेप्रिशिएट किया जाता है। सब्सिक्वेंटली इंटेंजिबल के लिए भी हमारे पास कॉस्ट मॉडल रिवैल्यूएशन मॉडल होगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे I S sixteen में कॉस्ट मॉडल रिवैल्यूएशन मॉडल था, लेकिन इंटेंजिबल के रिवैल्यूएशन मॉडल को अप्लाई करने की भी कुछ कंडीशंस हैं। इसी तरह से I S thirty eight के साथ आपको एक एस आई सी कवर करवाया जाएगा, that is S I C thirty two website cost, जो कि वेबसाइट के हवाले से स्पेसिफिकली क्लैरिफिकेशन प्रोवाइड करता है कि अगर एक कंपनी अपने बिजनेस के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए, अपने एम्प्लॉयज़ के लिए कोई वेबसाइट डेवलप करती है या किसी थर्ड पार्टी से डेवलप करवाती है तो वेबसाइट को किस तरह से कैपिटलाइज किया जाएगा और अमोर्टाइज किया जाएगा। तो ये बहुत सारी बातें हैं इंटेंजिबल से पर्टेनिंग जो कि हम इस I S thirty eight के स्टैंडर्ड में कवर कर रहे होंगे। आज के इस लेक्चर में सिर्फ हमने एक ब्रीफ ओवरव्यू डिस्कस किया है कि इस स्टैंडर्ड में हमें आने वाले वक्तों में क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेगी। डिटेल डिस्कशन हमारी इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट होगी। तो आज की इस गुफ्तगू को हम यहीं तक रखते हैं। Thank you.